हेलो स्टूडेंट्स, काइनेमेटिक्स में दो चैप्टर आते हैं। एक तो आता है motion in a straight line और एक आता है motion in a plane class 11 में, मतलब वन डी और टू डी। वैसे थ्री डायमेंशनल भी हो सकता है मोशन, बट उसका कोई एनसीईआरटी में चैप्टर नहीं है। वन डी वाला जो चैप्टर है, रेक्टिलिनियर मोशन वाला, मोशन इन स्ट्रेट लाइन वाला, जब वो चैप्टर खत्म होता है तो अगला चैप्टर स्टार्ट होता है मोशन इन प्लेन। अब देखिए, प्लेन में जब कोई चीज़ चल रही होती है, जैसे बोर्ड के प्लेन में, ये सब कुछ बोर्ड के प्लेन में, मैंने बोर्ड पे फिगर बना हुआ तो बोर्ड के प्लेन में, बोर्ड के प्लेन में कोई चीज़ हो रही होती है या किसी प्लेन में हो रही होती है, तो उस प्लेन को अगर हम एक्स वाई प्लेन मान लें तो वो प्लेन एक टू डायमेंशनल फिगर है। तो वहाँ पे उस पार्टिकल के मोशन में दो कोऑर्डिनेट्स चेंज हो रहे होंगे। जैसे मान लो मैं बोर्ड के प्लेन को एक्स वाई प्लेन मान लूँ, जब वो पार्टिकल मूव करेगा तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों चेंज हो सकते हैं। किसी मोमेंट पे जरूरी नहीं कि दोनों एक साथ चेंज हो, बट एक्स वाई कोऑर्डिनेट दोनों चेंज हो सकते हैं। जबकि वन डायमेंशनल मोशन में सिर्फ एक कोऑर्डिनेट चेंज होता है, इधर एक्स, इधर और वाई और जेड। थ्री डायमेंशनल मोशन में तीनों कोऑर्डिनेट चेंज हो सकते हैं, एक्स वाई जेड। तो ये डिफरेंस होता है वन डी और टू डी में। दूसरा, जब हम मोशन इन प्लेन स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले तो हम जानते हैं Vectors क्या हैं। तो मैं Vectors के ऊपर अलग से एक वीडियो डाल दूंगा, तो आप उसमें Vectors आप पढ़ लेना, मैथमेटिक्स में भी है और फिजिक्स में भी है। बट जो आपका जो मेन चीज़ यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि हम, जब हम मोशन इन प्लेन में आते हैं तो हमारा फोकस क्या है। तो हमारा फोकस है कि प्लेन में टू डायमेंशनल मोशन अगर हो रहा है तो हम उसको कैसे एनालाइज करेंगे। प्लेन में टू डायमेंशनल मोशन में देखिए हमारा जो आ, कोई मैंने बताया कि एक ऐसा पार्टिकल है जिसके दो कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं, तो इस टाइप की, अब जब दो कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं पार्टिकल की मोशन को हमें एनालाइज करना है तो हम उसको ब्रेक कर लेते हैं दोनों कोऑर्डिनेट्स में अलग अलग, मतलब एक्स में और वाई में अलग अलग ये करेंगे। पर भाई आपको ये बताने जा रहा था कि हम लोग करेंगे कैसे। भाई पार्टिकल का जो मोशन है अब सिर्फ एक लाइन तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, यहाँ पे उस पार्टिकल का जो मोशन है लाइन ब्रेक कर जाएगा, डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। तो हमको पार्टिकल के मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए पोजीशन, Displacement, Velocity, Acceleration लिखने के लिए अब Vectors की जरूरत पड़ेगी, इसलिए ये चैप्टर Vectors से स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर में Vectors करते हैं, फिर हम लोग करते हैं कि कैसे हम Vectors की हेल्प से प्लेन में मोशन को, टू डायमेंशनल मोशन को एनालाइज करते हैं। तो ये वाली जो मैंने बोर्ड में क्लास, ये जो बोर्ड जिसका आपको दिख रहा है, जो क्लास आपको दिख रही है, इसमें मैंने यही कराया था कि कैसे हम Vectors को यूज करते हैं, Vectors क्या होते हैं वगैरह वगैरह, वो आप Vectors के अलग वीडियो में देखिए। ये है Vectors को यूज करके कैसे हम टू डायमेंशनल मोशन को एनालाइज करेंगे और फिर इस चीज को अप्लाई करेंगे प्रोजेक्टाइल मोशन में, जो कि टू डायमेंशनल मोशन और प्लेनर मोशन का एग्जाम्पल है, और फिर अप्लाई करेंगे सर्कुलर मोशन में। प्रोजेक्टाइल मोशन और, और सर्कुलर मोशन एक तरीके से एग्जाम्पल है। प्रोजेक्टाइल मोशन और सर्कुलर मोशन एग्जाम्पल है। कैसे हम ये जो हमने वेक्टर वाली थ्योरी सीखी है इसको अप्लाई करेंगे, वो एप्लीकेशन है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हमारा Vectors जो है वो टू डायमेंशनल मोशन को एनालाइज करने में यूज किए जाते हैं। तो देखिए, <clears throat> मान लीजिए एक पार्टिकल है, वो एक्स वाई प्लेन में चल रहा है। ये देखिए एक्स वाई प्लेन और ये रहा हमारा ओरिजिन। एक्स वाई प्लेन में जब ये पार्टिकल चल रहा है तो किसी मोमेंट पे हमने ऑब्जर्वर को, observer always assumes itself at origin, ये रहा हमारा ऑब्जर्वर। ऑब्जेक्ट किसी मोमेंट पे यहाँ पे था, हमें मालूम है ऑब्जर्वर से ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन कभी नहीं बदलेंगी। ऑब्जर्वर से ऑब्जेक्ट के बीच में अगर एक स्ट्रेट लाइन खींचें तो वो पोजीशन कहलाती है। Position is a vector drawn from observer to object. तो मान लीजिए ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं पे है और उसके इस समय कोऑर्डिनेट है x comma y, x comma y इस पोजीशन के कोऑर्डिनेट है। एक्स कॉमा वाई का मतलब क्या होता है? एक्स कॉमा वाई का मतलब होता है कि ये जो एक्स एक्सिस में इसने ये वाली चीज, एक्स एक्सिस में ये वाला वेक्टर अगर कोई पूछेगा तो ये वाला वेक्टर कितना होगा एक्स एक्सिस में। अगर ये डिस्टेंस एक्स हो तो ऑब्वियसली ये होगा एक्स आई कैप। अगर हम एक्स एक्सिस के अलॉन्ग यूनिट वेक्टर को आई कैप ले लें तो ये वाला वेक्टर होगा हमारा एक्स आई कैप, और ये वाला वाई एक्सिस के अलॉन्ग वाला जो होगा ये होगा वाई जे कैप, क्योंकि ये डिस्टेंस वाई है और वाई एक्सिस के along unit vector J cap होता है। तो X I cap plus Y J cap, तो हमारा Position Vector लिखा जाएगा X I cap plus Y J cap, ये हमारा Position Vector लिखा जाएगा। अब मान लीजिए जब पार्टिकल चलना स्टार्ट किया था तो उस समय उसके कोऑर्डिनेट थे X one comma Y one, तो इनिशियल Position Vector था X one I cap plus Y one J cap, X one I cap plus Y one J cap, ये हमारा Position Vector था। अब जब ये <clears throat> चलते चलते ये पार्टिकल का मोशन हुआ एक कर्व्ड पाथ में और चलते चलते particle X two comma Y two पे पहुंचा, ये फाइनल पोजीशन है। तो पार्टिकल की फाइनल पोजीशन लिखी जाएगी X two I cap plus Y two J cap, X two I cap plus Y two J cap. तो पार्टिकल की देखिए पोजीशन चेंज हो रही है और यही तो होता है motion is defined as, motion is defined as change in position. तो जो चेंज इन पोजीशन होती है हम लोग उसको Displacement बोलते हैं। Displacement is defined as change in position. तो Displacement हमेशा चेंज इन पोजीशन होती है और ये हम डिफाइन करते हैं final position minus initial position, R F minus R I. ये देखिए R F minus R I लिखा हुआ है, R F minus R I. तो displacement is defined as change in position, final position minus initial position. तो final position minus initial position, तो X two I cap plus Y two J cap से X one I cap plus Y one J cap subtract करें तो हमको मालूम है आई से आई सब्ट्रैक्ट होगा, जे से जे सब्ट्रैक्ट होगा, तो हमारा Displacement बन जाएगा X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap, X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap. X two minus X one, X में Displacement को डेल्टा एक्स लिख लिया और Y two minus Y one Y के Displacement को डेल्टा वाई लिख लिया, तो हमारा बन जाएगा displacement vector delta X I cap plus delta Y J cap. ये हमारा बन गया displacement delta X I cap plus delta Y J cap. Displacement बन गया हमारा delta X I cap plus delta Y J cap. अब हम इसको Displacement निकाल लिया, पोजीशन निकाल लिया, अब इसको मोशन को एनालाइज करने में यूज करेंगे। तो हम लोग अब मोशन को एनालाइज करने में देखिए क्या यूज करेंगे, इसको हमें Velocity निकालनी है, Acceleration निकालना है, ये सारी चीज़ें निकालनी है। तो देखिए ये पार्टिकल जब चल रहा था इस कर्व्ड पाथ पे, ये हमारा पार्टिकल था, इस कर्व्ड पाथ पे चल रहा था, तो अगर Displacement बड़ा है, अब Displacement बड़ा का मतलब टाइम इंटरवल बड़ा है, ये बोलना चाहिए, टाइम इंटरवल बड़ा है तो इस बड़े से इंटरवल में जो Displacement होगा वो कॉर्ड के अलोंग होगा, क्योंकि Displacement एक वेक्टर है, final position minus initial position. ये देखिए फाइनल Position Vector बना हुआ है, ये वाला आर एफ, ये इनिशियल Position Vector बना हुआ है आर आई। तो जब आप R F minus R I करते हैं, इस वेक्टर में से ये वेक्टर सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो वेक्टर की थ्योरी क्या कहती है, आप आर एफ पे आए और आर आई आपको सब्ट्रैक्ट करना है, तो वेक्टर की थ्योरी कहती है वेक्टर सब्ट्रैक्शन की आपको ये वाला वेक्टर मिलेगा, स्ट्रेट लाइन वाला, ये वेक्टर हमेशा स्ट्रेट लाइन होते हैं, ये ट्राइंगल का ये वाला मिलेगा। इनफैक्ट देखिए ये आर आई है, इसमें आप ये R F minus R I जोड़ देंगे तो आर आई आर आई कट जाएगा, आर एफ आ जाएगा, ट्राइंगल लॉ से। ये आपको जो स्ट्रेट लाइन मिल रही है जो मैंने दिखाई, इनिशियल और फाइनल को मिलाने वाली स्ट्रेट लाइन, ये Displacement, हमेशा आप यही तो बोलते हो इनिशियल से फाइनल मिलाने वाला जो शॉर्टेस्ट पाथ होता है स्ट्रेट लाइन उसके अलोंग होता है, इसको कॉर्ड बोल सकते हैं। कर्व में किसी भी दो पॉइंट को मिलाने वाली लाइन को क्या बोल सकते हैं, कॉर्ड। तो हमारा जो Displacement, लार्ज Displacement होता है वो हमेशा कॉर्ड के अलोंग होता है। तो लार्ज Displacement होता है वो हमेशा कॉर्ड के अलोंग होता है। अब अगर हम इंटरवल छोटा ले लें, अगर इंटरवल छोटा ले लें तो जो फाइनल पोजीशन है इनिशियल पोजीशन के पास आती जाएगी, ऐसे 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 ऐसे, बहुत छोटा इंटरवल ले ले तो इसी पे कोइंसाइड कर जाएगी, तब इन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली लाइन उस पॉइंट पे टेंजेंट बन जाएगी, तब इन इस दोनों को मिलाने वाली लाइन क्या बन जाएगी, टेंजेंट। तो अगर Displacement बड़ा है तो वो कॉर्ड के अलोंग होता है, अगर Displacement छोटा है डिफरेंशियल टाइम इंटरवल में ले रहे हैं तो वो टेंजेंट के अलोंग होता है। तो motion in a plane vectors में जब हम यूज करते हैं तो हम लोगों को क्या-क्या निकालना आना चाहिए, उसकी सारी काइनेमेटिक वेरिएबल्स आने चाहिए, पोजीशन, Displacement, Velocity, Acceleration. तो मैं Displacement में बता रहा था, Velocity के लिए बता रहा था क्योंकि Velocity में भी Displacement की जरूरत पड़ेगी कि Displacement अगर बड़े टाइम इंटरवल में लेंगे तो कॉर्ड के अलोंग आएगा, छोटे टाइम इंटरवल में लेंगे तो टेंजेंट के अलोंग आएगा। अब आते हैं Velocity. Velocity आपको मालूम है Displacement अपॉन टाइम होती है। Average velocity display total displacement upon total time, बड़ा इंटरवल लेंगे delta R upon delta T, और एवरेज Velocity कॉर्ड के अलोंग। अभी हम लोगों ने अभी अच्छा हम लोगों ने बोला था कि Displacement जो है बड़े टाइम इंटरवल में कॉर्ड के अलोंग होता है, पर जब delta R upon delta T में डेल्टा टी स्केलर है तो डेल्टा आर की जो डायरेक्शन होगी वही एवरेज Velocity की डायरेक्शन होगी। इसीलिए जब भी कोई पार्टिकल मूव करता है किसी भी टाइप से, उसकी एवरेज Velocity हमेशा उन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली शॉर्टेस्ट जो स्ट्रेट लाइन होती है यानी कि कॉर्ड होता है उसके अलोंग होती है। जैसे मुझसे कोई पूछे ये जो मैंने फिगर बनाया था बिगनिंग में, इसमें एवरेज Velocity किधर है, तो इनिशियल और फाइनल को मिलाने वाली कॉर्ड के अलोंग है, स्ट्रेट लाइन के अलोंग है।
अच्छा, average velocity delta r upon delta t में डेल्टा आर की वैल्यू लिखते हैं, delta x plus delta y ये जो रख दें तो देखिए delta x upon delta t i cap, delta y upon delta t j cap, दो टर्म आएंगे और आने भी चाहिए भाई। वन डायमेंशनल मोशन में Velocity आप लिखते थे delta x upon delta t, क्योंकि वो सिर्फ एक्स एक्सिस में हो रही थी। अब इस पार्टिकल का मोशन टू डायमेंशनल हो रहा है तो इसमें दोनों टर्म आएंगे, एक्स में भी आएगी और वाई में भी आएगी। देखिए भाई जब पार्टिकल चल रहा है तो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट दोनों इसके बदल रहे हैं। यहाँ पे देखिए पार्टिकल एक्स वाई दोनों कोऑर्डिनेट बदल रहे हैं तो Velocity भी एक्स वाई दोनों में होगी। तो इसकी Velocity में दो टर्म है, एक है delta x upon delta t i cap और एक है delta y upon delta t j cap. अब अगर मुझे इंस्टेंटेनियस Velocity चाहिए, इंस्टेंटेनियस Velocity के लिए हम टाइम इंटरवल छोटा करेंगे तो छोटे टाइम इंटरवल में डेल्टा टी बन जाएगा डी टी, तो डेल्टा एक्स बन जाएगा डी एक्स और डेल्टा वाई बन जाएगा डी वाई। तो इंस्टेंटेनियस Velocity हमारी बन जाएगी d x upon d t i cap plus d y upon d t j cap. अब अगर याद करो वन डायमेंशनल मोशन में Velocity सिंपली हम d x by d t लिखते थे, क्योंकि हम मान के चल रहे थे कि पार्टिकल सिर्फ एक्स एक्सिस के अलॉन्ग चल रहा है, तो instantaneous velocity d x upon d t लिखते थे। अब जब पार्टिकल टू डायमेंशनल मोशन करता है तो उसकी Velocity लिखी जाती है d x upon d t i cap plus d y upon d t j cap. उसकी Velocity में दो टर्म आते हैं, एक एक्स का और एक वाई का। तो आप देखेंगे जो नेट Velocity है वो एक्स वाली Velocity और वाई वाली Velocity का वेक्टर सम है, और समझ में भी आता है भाई। टू डायमेंशनल मोशन को अंडरस्टैंड करने का दुनिया में सिर्फ एक ही तरीका है कि आप उसको कंपोनेंट्स में ब्रेक कर लो। एक एक्स वाला कंपोनेंट आप लिखो Velocity को v x i cap, v x d x by d t है, और एक लिखो वाई वाला कंपोनेंट वी वाई जो कि d y by d t है, d y by d t j cap. तो देखिए हम क्या करते हैं, मोशन जैसा भी हो one D two D three D, ultimately उसको वन डी पे ही लाके करते हैं, वन डी पे लाके ही एनालाइज करते हैं। टू डायमेंशनल मोशन एक्स और वाई में ब्रेक किया जाएगा, three dimensional motion x y z तीनों में ब्रेक किया जाएगा और तीनों का वेक्टर हम लिख लेंगे। जैसे हम लोगों ने यहाँ पे Velocity को लिखा है v x i cap plus v y j cap, displacement को भी यही लिखा था delta x i cap plus delta y j cap. आप ध्यान दो पोजीशन को भी यही लिखा था x i cap plus y j cap. अब देखिए velocity v x i cap plus v y j cap मान लीजिए अगर कांस्टेंट हुई, और अगर एक पार्टिकल की Velocity कांस्टेंट हुई उसी स्पीड से उसी डायरेक्शन में चलता रहा तो, तो स्ट्रेट लाइन में चलेगा, प्लेन में थोड़ा ना चलेगा। तो अगर प्लेन में चल रहा है तो Velocity चेंज होएगी होएगी, और Velocity चेंज होगी तो वहां पे Acceleration भी आएगा। तो मैंने लिखा मान लीजिए किसी टाइम इंटरवल में Velocity में चेंज हुआ delta v x i cap plus delta v y j cap, x और वाई में दोनों में चेंज हुआ, जरूर नहीं एक साथ चेंज हो, बट मैंने जनरल बात कर रहा हूँ। तो Acceleration, Acceleration क्या होता है, rate of change of velocity with respect to time. तो एक बड़े टाइम इंटरवल में हमें Acceleration निकालना है तो हम ऑब्वियसली उस टाइम इंटरवल के एवरेज की बात करेंगे। तो एवरेज Acceleration कितना होगा, delta v upon delta t, delta t से डिवाइड करते तो delta v x upon delta t i cap plus delta v y upon delta t j cap. और अगर हमें इंस्टेंटेनियस Acceleration चाहिए तो इंस्टेंटेनियस Acceleration छोटे टाइम इंटरवल के लिए, छोटे टाइम इंटरवल में डेल्टा टी बन जाएगा डी टी, तो बन जाएगा d by d t of v x i cap plus d by d t of v y j cap. तो देखिए आप Acceleration में भी दो कंपोनेंट आ रहे हैं। आप चाहो तो जैसे वन डी में Acceleration लिखते थे d v by d t, आप वैसे समझ लो कि एक ए एक्स है जो कि d v x by d t है, एक ए वाई है जो d v y by d t है, और नेट Acceleration है a x i cap plus a y j cap. तो आप देख रहे हो कि पोजीशन भी था x i cap plus y j cap, velocity है v x i cap plus y j cap, acceleration है a x i cap a y j cap, और रिलेशन वही है जो वन डी में थे।
भाई वन डी में भी तो Velocity d x by d t लिखते थे, तो अभी भी यहाँ पे लिख रहे हो वी एक्स लिख रहे हो d x by d t, v y लिख रहे हो d v by d t. One D में भी acceleration d v by d t लिखते थे, यहाँ पे भी ये कह रहे हो ए एक्स है d v x by d t, x में वाई में ब्रेक कर ले रहे हो, बस ए वाई लिख रहे हो d v by d t, x और वाई में ब्रेक कर लो। और जब एक्स वाई में ब्रेक कर लोगे तो आपको मैंने जो बताया डायरेक्शन, भाई देखिए Displacement जो है अगर बड़ा है तो कॉर्ड और छोटा है तो टेंजेंट, तो एवरेज Velocity कॉर्ड के अलोंग होगी और इंस्टेंटेनियस Velocity टेंजेंट के अलोंग होगी। ये देखिए याद रखिए, मोशन ए प्लेन, जब भी कभी प्लेन में मोशन हो रहा होगा तो इंस्टेंटेनियस Velocity टेंजेंट के अलोंग क्यों होगी, क्योंकि इंस्टेंटेनियस मतलब छोटा time interval, differential time interval, very small time interval, infinitely small time interval tending to zero time interval. तो छोटे से टाइम इंटरवल में पार्टिकल ज्यादा चल ही नहीं पाएगा, तो जो कॉर्ड है उस पॉइंट पे टेंजेंट बन जाएगी, ऐसे टेंजेंट बन जाएगी, इसलिए इंस्टेंटेनियस Velocity टेंजेंट के अलोंग होती है। और Acceleration को तो खैर चेंजिंग Velocity की डायरेक्शन कहीं पे भी हो सकती है प्लेन में, उसका Acceleration और Velocity का एंगल जीरो से वन एट्टी के बीच में कुछ भी हो सकता है। तो, अ, हम इसमें और डिटेल में फोकस करते हैं। किसी भी वेक्टर को x i cap plus y j cap को जब लिखो तो उसका मैग्नीट्यूड होता है under root x square plus y square और डायरेक्शन होती है tan inverse y by x. तो इसी तरीके से Velocity का जो मैग्नीट्यूड होता है, इंस्टेंटेनियस Velocity का जो मैग्नीट्यूड होता है, Velocity का मैग्नीट्यूड आपको मैंने वन डी में बताया था स्पीड कहलाता है। तो v x i cap plus v y j cap अगर आपने Velocity लिखी है तो जो स्पीड होगी वो ना तो वी एक्स है, ना वी वाई है, ना v x plus v y है, ना v x minus v y है, वो क्या है इसका मैग्नीट्यूड, और वेक्टर का मैग्नीट्यूड भी बताया ना root x square plus y square. तो जो स्पीड बनेगी टू डायमेंशनल मोशन में वो बनेगी under root v x square plus v y square. जो डायरेक्शन बनेगी तो आपने Velocity दिखाया, आपने एक्स में दिखाया वी एक्स, आपने वाई में दिखाया वी वाई, Velocity की जो डायरेक्शन बनेगी यानी कि जो एक्स एक्सिस से एंगल बनेगा वो इस वेक्टर का एंगल होगा। उस वेक्टर का angle tan inverse y y by x से कितना बनेगा, tan inverse v y upon v x, tan inverse v y upon v x. और सेम चीज Acceleration के लिए ए एक्स और ए वाई उसके दो कंपोनेंट है। नेट Acceleration पूछेंगे तो under root a x square plus a y square होगा। Acceleration की डायरेक्शन होगी tan inverse a y upon a x. अब जल्दी से एक क्वेश्चन निपटा लेते हैं। टू डायमेंशनल मोशन हो रहा है, एक पार्टिकल वन कॉमा टू से टू कॉमा थ्री गया, बताइए Position Vector कितना, तो वन कॉमा टू पे क्या लिखोगे, one i cap plus two j cap, two comma three पे क्या लिखोगे, two i cap plus three j cap. Displacement कितना हुआ, फाइनल माइनस इनिशियल, टू में से वन गए तो वन आई कैप, थ्री में से टू गए तो one j cap, one i cap plus one j cap ये हो गया Displacement. एवरेज Velocity, भाई एवरेज Velocity के लिए टाइम भी तो बताना पड़ेगा, तो टाइम मान लेते हैं दो सेकंड का, तो one i cap plus one j cap displacement, time दो से डिवाइड कर दो तो half i cap plus half j cap. अब Position Vector दे रखा है t square i cap minus two t j cap, t square i minus two t j cap, ये आपका Position Vector दे रखा है। इससे मुझे इंस्टेंटेनियस Velocity चाहिए, तो इंस्टेंटेनियस Velocity क्या होती है, d x upon d t i cap d y by d t j cap, ये एक्स है टी स्क्वायर, ये टू टी वाई है, तो d x by d t, two t square का differentiation two t, two t i cap, two t का differentiation two, two j cap, two t i cap minus two j cap हो गई Velocity. इंस्टेंटेनियस Velocity चाहिए t is equal to one पे, तो आप वन रख दो तो two i cap minus two j cap, two पे चाहिए तो आप टू रख दो तो two into two four i cap minus two j cap. अब आपको एवरेज Acceleration चाहिए, एवरेज Acceleration क्या होता है, final Velocity minus initial Velocity upon time interval. तो अगर आपको वन से टू के बीच में चाहिए तो आप टू वाली Velocity जो आई थी four i cap minus two j cap, और वन वाली जो आई थी two i cap minus two j cap subtract कर दो, टू जे कैप से टू जे कैप चला गया, फोर आई कैप में से टू आई कैप गया तो two i cap, time interval one से टू के बीच में एक सेकंड का है तो two i cap by one, average acceleration आ गया आपका टू। और इंस्टेंटेनियस चाहिए तो आप डिफरेंशिएट कर दो Velocity को, तो टू टी का डिफरेंशिएशन टू और टू का तो खैर कांस्टेंट जीरो हो गया, तो एवरेज Acceleration आ गया टू आई कैप। तो आपने देखा किस तरीके से हम Vectors का यूज करके टू डायमेंशनल मोशन को समझते हैं। और सबसे मेन चीज आप समझ लीजिए, motion in a plane can always be understood as superposition of two simultaneously, एक ही साथ occurring components of motion, one in x and one in y, and both are superimposed with each other. मतलब x का मोशन अलग से डील करिए, y का मोशन अलग से डील करिए, दोनों को सुपरइम्पोज कर दिए, दोनों में कॉमन चीज है टाइम, आपका प्लेन का मोशन एनालाइज हो जाएगा। आपको कहीं पे कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में लिख के मुझे बता दीजिएगा, मैं अगली बार उसको और बेटर तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा। जो भी आपको डाउट रह जाते हो, जो भी आपके कंसर्न्स हो, आप डाउट में जरूर लिख के मुझे बता दीजिएगा, मैं अगली बार इससे बेटर वीडियो बना के डाल दूंगा। बट आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि और, और हमें क्या डाउट रह गए हैं।